हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। news in hindi में आपका स्वागत है। दोस्तों, ससुराल हो या मायका, और अगर आप कामकाजी हैं तो आपको हर जगह प्यार मिलता है। और आप भी बनना चाहती हैं ससुराल में सबकी फेवरेट, तो आपको कुछ स्पेशल करना ही पड़ेगा। अगर आपने खाना बनाना सीख लिया तो समझिए कि आपने आधी जंग तो जीत ही ली है। घरों में खाना बनाना वैसे तो आमतौर पर सभी को आता है, लेकिन अगर आपको कुकिंग के छोटे छोटे टिप्स पता हो तो आप भी बन जाएंगे कुकिंग एक्सपर्ट और घर के सभी मेंबर हो जाएंगे आपकी कुकिंग के दीवाने। अगर पापड़ और बिस्किट सिल गए हैं तो इन्हें डिब्बे में पुदीने की पत्तियों के साथ बंद करके करीबन तीन चार घंटे के लिए रख दें। गारंटी है कि ये क्रिस्पी हो जाएंगे और खाने में भी नया स्वाद आ जाएगा। सब्जी बासी हो तो उसे काट कर कुछ देर नींबू का रस मिले पानी में पड़े रहने दें, वो ताज़ी हो जाएगी। पतीले में थोड़ा सा पानी डालें, इसके बाद दूध उबालें, इससे बर्तन के तलवे पर दूध नहीं चिपकेगा। अंकुरित अनाज को फ्रीज में रखने से पहले अनाज में छोटा चम्मच नींबू का रस मिला लें तो अनाज में बदबू नहीं आएगी। ताज़ा हरा धनिया पत्ती को बाजार से लाकर फ्रीज में रखने से पहले उसकी जड़ें तोड़ दें और फिर किसी डिब्बे में बंद करके फ्रीज में रखें। इससे धनिया एक हफ्ते तक ताजगी बनी रहेगी। प्याज काटने से आधे घंटे पहले फ्रीज में रख लें, इससे काटते वक्त आंसू नहीं निकलेंगे और चाकू गर्म करके प्याज काटने से भी आंसू नहीं निकलते हैं। पानी में भिगोकर लहसुन छीलने से लहसुन झटपट छिल जाएगा और आसानी से भी छिल जाएगा। लहसुन को छीलकर तेल के जार में डाल दें। इस खुशबूदार तेल का इस्तेमाल सलाद या ड्रेसिंग में भी कर सकते हैं। तीन किलो आटे में आधा किलो सोयाबीन का आटा मिला लें तो आटा में प्रोटीन रिच हो जाता है। दूध के बर्तन को धोने से पहले गूंदे आटे से पोंछ ले, इससे बर्तन साफ भी हो जाएगा और आटा भी मुलायम हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये छोटे छोटे से टिप्स हमें अपनी लाइफ के लिए पूरे काम आते हैं। तो दोस्तों, अगर न्यूज़ पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़े रहें। नमस्कार।